जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023 का एग्जाम स्टार्ट हो गया है और आपका जो है 10 फरवरी से sociology का एग्जाम स्टार्ट है। तो ऐसे में आपको ऐसा प्रश्न पढ़ना चाहिए जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में लड़ जाए। तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज्यादा स्पेशल है, क्योंकि इस वीडियो से आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत सारा प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और लास्ट में आपको PDF बता देंगे कि PDF आपको कैसे मिलेगा। तो लास्ट तक आप जरूर शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे प्यारे बच्चों, तो प्लीज एक बार लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हम आप सबके लिए नया नया वीडियो लाते रहते हैं। तो प्लीज आप एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। अब हम चलिए यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं। और आपको क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर कमेंट बॉक्स दिख रहा है, क्या कमेंट बॉक्स दिख रहा है, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए चलिए। इससे क्या हुआ कि आपका जो प्रैक्टिस है वो और अच्छा खासा हो जाएगा, ठीक है। ये फॉलो जरूर कीजिएगा। चलिए हम यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं। आपसे रेडी है? यस या नो, आप यहाँ पे कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर एक नंबर देखिए क्या करें कि निम्न में से कौन सा एक वर्ण है, क्या करें, निम्न में से कौन एक वर्ण है। ये जो ब्राह्मण देख रहे हैं वो क्या एक प्रकार के वर्ण है, तो ऑप्शन ए आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। दो नंबर प्रश्न देखिए क्या करें कि निम्न में से कौन सा वर्ण व्यवस्था का अंग नहीं है, वर्ण व्यवस्था का अंग नहीं है मेरे पास, तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, कुशवाहा। देखिए ये वर्ण है, ये भी वर्ण है, ये भी वर्ण है, लेकिन कुशवाहा जो दिख रहे वो नहीं है, क्या करा, नहीं है। तो ऑप्शन जो है आपका डी बिल्कुल ही राइट आंसर हुआ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तीन नंबर जो प्रश्न है क्या करा है कि समाजशास्त्र का जन्म किस देश में होता है। ये जो समाजशास्त्र है जिसे sociology के नाम से भी जानते हैं आप सब, तो उसका जो जन्म हुआ था, मतलब कह सकते हैं कि वहां से शुरुआत हुई थी, तो वो कहाँ से हुई थी, ये हुई थी फ्रांस से। कहाँ से हुई थी, फ्रांस में, ठीक है। याद रखिएगा ऑप्शन डी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है, ठीक है। अब देखिए चार नंबर में क्या करा मेरे पास, छोटा ही कर लेते हैं, फॉन्ट थोड़ा छोटा रहता है तो अच्छा रहता है, राइट। अब यहाँ पर देखिए चार नंबर में क्या करा कि किसने जाति तथा जाति प्रथा की उत्पत्ति के प्रजातीय दृष्टिकोण को प्रस्तुत किया है, तो वो कौन है मेरे पास, ये चार नंबर का उत्तर दीजिएगा। तो ये जो हमारे के हैं रिजली के हैं, ऑप्शन बी होगा। क्या होगा, ऑप्शन बी होगा। राष्ट्रवाद का अर्थ क्या होता है, राष्ट्रवाद का जो अर्थ होता है मेरे बच्चों क्या होता है, सामान्य सामाजिक पृष्ठभूमि या सामान्य जाति पृष्ठभूमि या सामान्य भौगोलिक पृष्ठभूमि, ये सब कुछ नहीं होता है। देखिए राष्ट्रवाद का जो अर्थ होता है, जैसे आप क्लास टेंथ में पढ़े होंगे, हिस्ट्री में ही पढ़े होंगे, ये चैप्टर वन या चैप्टर टू में ही है। तो राष्ट्रवाद का अर्थ होता है कि अपने देश के प्रति भावना हो, <clears throat> क्या हो, भावना हो या देश के प्रति जागरूकता हो, ये सब होता है राष्ट्र राष्ट्रवाद में। तो ऑप्शन जो है आपका डी होगा, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए छह नंबर प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि क्रिप्स योजना कब प्रारंभ हुआ था। क्रिप्स योजना जो है कब प्रारंभ हुआ था, ये होना था उन्नीस सौ बयालीस में। कब हुआ था, उन्नीस सौ बयालीस, ऑप्शन ए होगा, ठीक है। अब देखिए सात नंबर में क्या करा कि भारतीय समाज का विभाजन कई आधारों पर हुआ है, ठीक, बहुत अच्छी बात है। भारतीय समाज का जो विभाजन हुआ है वो कई आधारों पर हुआ, बिल्कुल सही बात है। यह विभाजन ही कहलाता है, क्या कहलाता है, यह जो विभाजन है क्या कहलाता है मेरे पास, फटाफट बताइएगा। बिल्कुल ये जो कहलाता है समुदाय कहलाता है, क्या कहलाता है, समुदाय कहलाता है, ऑप्शन ए होगा। क्या होगा, ऑप्शन ए होगा, ठीक है।
अब देखिए आठ नंबर में क्या करें कि निम्न में से कौन भारत का सबसे अधिक नगरीकृत राज्य है? क्या कह रहा है कि भारत का कौन सा राज्य नगरीकृत राज्य है? ये भी प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो उत्तर दीजिए कौन सा है। चलिए बहुत अच्छा, बिल्कुल ये जो है महाराष्ट्र है, वहां पर बहुत ज्यादा नगरीकृत है, ठीक है। हाँ, और यहाँ पर पूछा जाएगा साक्षरता, तो साक्षरता केरल है, ये मत लगा दीजिएगा, केरल लगा दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर नौ नंबर में क्या करा है कि निम्न में से भारतीय सांस्कृतिक परंपरा की अद्वितीयता का प्रमुख आधार है, तो क्या है? ये है धर्म है, कर्म है, जातीय व्यवस्था है, या इनमें से सभी है। नौ नंबर का उत्तर दीजिए, बिल्कुल जबरदस्त। इसका जो राइट आंसर क्या होगा? डी होगा। क्या होगा? डी होगा। अब देखिए ग्यारह नंबर, दस नंबर देखिए क्या कर रहा है कि national character and the foster in inst formation नामक पुस्तक के लेखकों ने, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक कोई पुस्तक है उसके लेखकों ने मेरे पास दस नंबर का उत्तर दीजिएगा, क्या होगा राइट आंसर? बहुत अच्छा, ये बारकर है जो कि ऑप्शन ए होगा। क्या होगा? ए होगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने ग्यारह नंबर में क्या है कि समुदाय सबसे छोटा वह क्षेत्रीय समूह है, समुदाय सबसे छोटा वह क्षेत्रीय समूह है जिसमें सामाजिक जीवन के समस्त पहलू आ जाते हैं। समुदाय की यह परिभाषा दी है। देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न को समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा वेट कीजिए। चलिए यहाँ पर हम आपको समझाते हैं, कॉल आ गया था वो बात करने लगे हैं। ग्यारह नंबर देखिए क्या करें कि समुदाय सबसे छोटा है। देखिए समुदाय जो होता है ना, एक जगह से गोल ग्राफ होता है, वो सबसे छोटा है जिसमें सामाजिक जीवन के समस्त पहलू आ जाते हैं। और इसमें जो सामाजिक जीवन नहीं होता कि शादी विवाह फलना चिलना जो भी जो कार्य होते हैं वो समाज में ही होता है, तो वो सब आ जाते हैं। तो इसका जो समुदाय का जो परिभाषा दिए हैं वो कौन दिए हैं, तो वो आपको बताना है। बिल्कुल बहुत है, ये जो रिस्ले डेविस ने दिया है, ऑप्शन बी होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। अब यहाँ बारह नंबर देखिए क्या करें कि वर्ग विहीन समाज की स्थापना की कल्पना किसने की है? वर्ग विहीन समाज की स्थापना की कल्पना किसने की है मेरे बच्चों? ये जो होगा ये है कार्ल मार्क्स की है। कौन के है? कार्ल मार्क्स, जो कि ऑप्शन ए होगा। क्या होगा? कार्ल मार्क्स जी होगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने तेरह नंबर में क्या करिए, भारत में कौन सबसे छोटा अल्पसंख्यक समूह है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न, बहुत ज्यादा। क्या कह रहा है कि भारत में कौन सबसे छोटा अल्पसंख्यक समूह है? कह सकते हैं कि बहुत ही कम है भारत में कोई आ, कह सकते हैं धर्म है जो कि बहुत ही कम है, जैसे मुस्लिम हो गया, बौद्ध हो गया, जैन हो गया, ईसाई हो गया। तो इसके बारे में बताइएगा कौन होगा राइट आंसर। बिल्कुल ये जो है जैन धर्म जो है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है। मुस्लिम और हिंदू तो सबसे ज्यादा है, और ईसाई भी है, बौद्ध भी है, लेकिन जो जैन है ना वो धीरे धीरे समाप्त हो रहे, कह सकते हैं कि अल्पसंख्या में बहुत ही कम हो गया है, ठीक है। अब चौदह नंबर देखिए क्या करा कि नई नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब घोषित की गई थी? नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब घोषित की गई थी मेरे बच्चों? चौदह नंबर का उत्तर दीजिए, बहुत अच्छे, ये जो की थी दो हजार में की गई थी, ऑप्शन बी होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। अब देखिए पंद्रह नंबर में क्या कहा जा रहा है, चलिए पंद्रह नंबर में क्या करा कि ग्रामीण एवं नगरीय समाज के बीच निम्नलिखित में से कौन सा अंतर आधार है? देखिए ग्रामीण और नगरीय, आप जानते हैं कि ये दोनों आकाश पाताल है, क्योंकि नगरीय में अच्छा खासा जीवन बिताया जाता है और ग्रामीण में भी अच्छा खासा जीवन बिताया जाता है, लेकिन इसमें डिफरेंस है तो वहां पर लाइन अधिक होता है, वहां पर लाइन कमी अधिक होती है। तो इसके बारे में बताना है। तो जनसंख्यात्मक आधार होता है, इसमें बिल्कुल सही है। समुदाय का आकार होता है, ये भी है। सामाजिक गतिशीलता क्या प्राकृतिक है, मतलब ये जो सभी के सभी है, क्योंकि सामाजिक जनसंख्या भी आधार वहां पर ज्यादा होता है तो यहाँ पर कम होता है, समुदाय का भी आकार बहुत ही कम होता है, ठीक है। ये समय आपका जो राइट आंसर क्या होगा, डी होगा, याद रखिएगा। अब देखिए सोलह नंबर में क्या करा है कि आर्थिक आधार पर समाज कितने वर्गों में विभक्त है। आर्थिक आधार पर जो है वो समाज जो है वो कितने भागों में बटा हुआ है मेरे प्यारे वो आपको बताना चाहिए। जो है टोटल तीन भागों में विभाजित है, जो कि ऑप्शन क्या होगा, सी होगा, ठीक है, आर्थिक समाज, याद रखिएगा। अब देखिए सत्रह नंबर में क्या कह रहा है कि जनसांख्यिकी शब्द किस शब्द किस भाषा से लिया गया है। जनसांख्यिकी जो लिया गया है वो किस भाषा से लिया गया है मेरे प्यारे, तो ये जो लिया गया है ग्रीक से लिया गया है, ऑप्शन सी होगा। क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। अब देखिए अठारह नंबर में क्या करा है कि भारत में पहली बार किस वर्ष राष्ट्रीय जनसंख्या नीति घोषित की गई थी। भारत में पहली बार किस वर्ष राष्ट्रीय जनसंख्या नीति घोषित की गई थी, तो ये आपको बताना है किस वर्ष की गई थी। चलिए बताइए तो फटाफट। बहुत अच्छे, ये जो कहते हैं उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, ऑप्शन क्या होगा, बी होगा, ठीक है। अब आपके सामने देखिए उन्नीस नंबर में क्या करा है प्यारे, उन्नीस नंबर में देखिएगा कि दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार भारत में प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या थी। ये मेरे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न और आपके लिए तो हंड्रेड परसेंट है कि याद कर लीजिए, मेरे नजर में तो ये सबसे अच्छा है, बट आप क्या करते हैं वो अलग बात है। देखिए क्या करा है कि दो हज़ार एक जब जनसंख्या आया, जैसे दो हज़ार तेईस चला है, ठीक है, अभी दो हज़ार तेईस चला है, उसी प्रकार दो हज़ार एक की जनगणना जब हुई थी उस टाइम तब भारत के जो प्रति हजार मतलब कि एक हजार जो पुरुष थी उसमें कितनी स्त्रियां थी, तो ये जो थी कितनी स्त्रियां थी मेरे प्याचो, कितनी थी, नौ सौ तैतीस या नौ सौ तैतालीस कुछ था। तो ऑप्शन बी आप मान लीजिए राइट आंसर क्या, जो option according option two according, ठीक है, ये स्त्री थी, ठीक है, स्त्री, राइट। अब चलिए यहाँ पर देखिएगा बीस नंबर में क्या करें कि भारतीय समाज का इतिहास कितने वर्ष की अवधि का है। भारतीय समाज, भारतीय समाज का जो इतिहास है वो कितने वर्ष पुराना है बताइए। ये जो है तीस मतलब कि तीन हजार वर्ष पुराना है। कितने, तीन हजार वर्ष, बहुत ज्यादा है भाई, बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब देखिए इक्कीस नंबर में क्या करा है कि मेरे मेरे डॉग के अनुसार विवाह का मुख्य उद्देश्य है, मेरे डॉग मेरे डॉग के अनुसार विवाह का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है, इसके बारे में बताइए। तो यौन इच्छा की पूर्ति होती है, बच्चों का पालन पोषण होता है, आर्थिक सहयोग होता है, या इनमें से सभी होता है। ये कहिएगा तो ये भी होता है, ये भी होता है और ये भी होता है। ऑप्शन जो है आपका डी बिल्कुल ही राइट आंसर, और ये सब का अर्थ आप सब जानते ही है, ठीक है, जानते हैं ना, बिल्कुल जानते हैं अच्छे से। अब देखिए आपके सामने बाईस नंबर में क्या करा कि अंतरजातीय विवाह किस समाज की विशेषता कही जाती है। <clears throat> अंतरजातीय विवाह जो होती है वो किस समाज की विशेषता कही जाती है, तो इसके बारे में बताइएगा। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर क्या होगा, आधुनिक समाज की। कैसी, आधुनिक समाज की, जिसे आप लव के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, क्या लव के नाम से भी जानते हैं, आधुनिक काल में यही चल रहा है, ठीक है।
अब देखिए ये प्रश्न भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है तेईस नंबर में कि मौसी नातेदारी किस श्रेणी में आता है? तो मौसी जो है आपके द्वितीय में आते हैं, माता हो गया, पिता हो गया, भाई हो गया, भाई भी हो सकता है, बहन हो गया, ये सब आपका समथिंग जो आता है वो प्राथमिक में आता है। आपके चाचा हो गया, चाची हो गया, नाना नानी, दादा दादी, काका काकी, पापा पापी, वो जो भी हो, जो <clears throat> जो अपने से रिलेटेड नहीं होता जाता वो द्वितीय में आते हैं, ठीक है। और तृतीय में जो आपके होते हैं दोस्त वगैरह, ये सब हो गया, आपकी गर्लफ्रेंड हो गया, ये सब आपके हो गया उसमें आते हैं, ठीक है। अब क्या आगे देखिएगा चौबीस नंबर में क्या करा है कि संयुक्त परिवार में मनाही है, संयुक्त परिवार में मनाही होती है। तो ये क्या होता है मेरे बच्चों, इसमें जो होता है श्रमिक गतिशीलता होती है, व्यक्तिवाद होता है, भूमि का बंटवारा होता है, इनमें सभी ये जो हो आपका डी राइट आंसर, ठीक है, क्योंकि श्रमिक गतिशीलता ये सब के सब पाए जाते हैं। देखिए परीक्षा विवाह किस जनजाति में होती है, परीक्षा विवाह किस जनजाति में होता है मेरे बच्चों, तो इसके बारे में देगा। चलिए बताइए तो परीक्षा विवाह किस जनजाति में होता है, तो ये जो है भील में होता है। कहाँ में होता है, भील में होता है, ठीक है। अब देखिए छब्बीस नंबर में क्या करा है मेरे बच्चों, इसके बारे में दीजिएगा उत्तर बढ़िया से। छब्बीस नंबर प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि निम्न में से भारत के किस राज्य में आदिवासी आबादी सर्वाधिक है। कह रहा है कि भारत के कोई राज्य है जहां पर आदिवासी जो है ना उसकी आबादी सर्वाधिक है, तो गुजरात जानते हैं, गुजरात में सबसे ज्यादा है, कहाँ पर, गुजरात में, ठीक है। अब देखिए आपके सामने सत्ताईस नंबर में क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोकसभा अनुसूचित जाति एवं जनजाति के सदस्य के लिए स्थान आरक्षित किया गया है। तो सत्ताईस नंबर का उत्तर दीजिएगा क्या होगा। बिल्कुल मेरे बच्चों ये जो है तीन सौ तीस के तहत ऑप्शन सी हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा अट्ठाईस नंबर में क्या करें कि निम्न में से कौन जनजातीय समाज की समस्या नहीं है, निम्नलिखित में से कौन जनजातीय समाज की समस्या नहीं है। ये भी प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। क्या करा है, भूमि बिलावा बिलगाव या छुआछूत, ये सभी के सभी होते हैं, तो ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। चाचा नातेदारी किस श्रेणी के अंतर्गत आता है, द्वितीय। किस में आता है, द्वितीय में आता है। अभी जस्ट आपको बताए थे, मामा हो गया, मामी हो गया, ये सब आते हैं, ठीक है। तीस नंबर में देखिए क्या करें कि घुमकुरिया, घुमकुरिया किस जनजाति में पाया जाता है, घुमकुरिया जो है वो किस जनजाति में पाया जाता है मेरे बच्चों, तो ये जो है आपको किसमें, उरांव में पाया जाता है, किसमें, उरांव में, तो ऑप्शन क्या होगा, सी होगा, ठीक है। इकतीस नंबर देखिए क्या करें कि निम्न में से कौन सा हिंदू विवाह का उद्देश्य है, निम्न में से कौन सा जो है वो हिंदू विवाह का उद्देश्य है, तो वो कौन सा है। चलिए तो धार्मिक कर्तव्य होता है, पुत्र प्राप्ति होता है, रीति होता है, इनमें से सभी होता है। तो आपका जो राइट आंसर क्या होगा प्यारे, फटाफट बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। बिल्कुल ये जो राइट आंसर क्या होगा, डी होगा प्यारे। ये भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप देखिए आपके सामने बत्तीस नंबर क्या करा कि निम्न में से कौन एक वर्ग नहीं है, निम्न में से कौन एक जो है वर्ग नहीं है, तो वो जो है आपका ब्राह्मण जो है एक प्रकार के वर्ण नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। वर्ण अलग होता है और ये वर्ग बोला जा रहा है, ठीक है, वर्ग है और वर्ण ये अलग होता है, ठीक है। डॉक्टर, शिक्षक, वकील सब क्या है, <clears throat> वर्ण है, ठीक है, वर्ग है।
तैतीस नंबर देखिए क्या करें कि इनमें से कौन जन जा, कौन जाति व्यवस्था की देन है, इनमें से कौन जाति व्यवस्था की देन है मेरे बच्चों? तो तैतीस नंबर का बताइएगा क्या होगा, बिल्कुल इसका जो होगा शोषण होगा, असमानता होगा, जातिवाद होगा। ऑप्शन जो है आपका डी क्या होगा, राइट आंसर होगा, क्या होगा, डी होगा। अब देखिए चौंतीस नंबर में क्या करें कि मॉर्गन ने नातेदारी संज्ञाओं के कितने प्रकार का उल्लेख किया है, मॉर्गन ने नातेदारी संज्ञाओं के कितने प्रकारों का उल्लेख किया है? तो चौंतीस नंबर का बताइएगा क्या होगा राइट आंसर, बिल्कुल ये जो किए हैं दो प्रकार के किए हैं, ऑप्शन क्या होगा, बी होगा, ठीक है। पैंतीस नंबर देखिए क्या करें कि निम्नलिखित में से शिकार एवं खाद खाद संकरण जनजाति समूह है, इसके बारे में बताइए तो पैंतीस नंबर का बिल्कुल ये जो होगा कुकी होगा, जो कि ऑप्शन क्या होगा, ए होगा, ठीक है। अब देखिए छत्तीस नंबर में क्या करा कि जनजातियों को पिछड़े हिंदू कहकर किस समाजशास्त्री ने संबोधन किया, ये बताइए। जनजातियों को हिंदू पिछड़े हिंदू कहकर किस समाजशास्त्री ने संबोधित किया है? तो छत्तीस नंबर का बताइएगा तो ये जो है जी एस घुरिये, जी एस घुरिये, जो कि ऑप्शन क्या होगा, बी होगा। ये भी प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए सैंतीस नंबर में क्या करा कि प्रभु जाति की अवधारणा की देन है, प्रभु जाति की अवधारणा की देन है, तो ये जो है किसकी है मेरे बच्चों, तो श्रीनिवास की, किसकी, श्रीनिवास की, तो ऑप्शन क्या होगा, डी होगा। अब देखिए अड़तीस नंबर में क्या करा कि कौन समस्या जनजाति जीवन से संबंधित नहीं है, कौन समस्या जनजाति जीवन से संबंधित नहीं है, तो ये जो है छुआछूत, तो युवा आवासशाला, जाति निस्तरण संस्तरण का विकास, भूमि निष्कासन, तो इसके बारे में राइट आंसर क्या होगा फिर, बिल्कुल ये छुआछूत होता है, ये तो जाति में हद से ज्यादा होता है, राइट। चलिए अब आगे देखते हैं उनचालीस में दो चर प्रतिकूलता का सिद्धांत दिया है, क्या दिखा रहा है कि द्विचर प्रतिकूलता का सिद्धांत दिया है, तो किसने दिया है मेरे प्यारे इसके बारे में बताइएगा। बिल्कुल ये जो दिया है लुई डुयोमा, डुयोमा, जो कि ऑप्शन क्या होगा, डी होगा, याद रखिएगा। चालीस नंबर देखिए क्या करके नातेदारी की कितनी श्रेणियां होती है, नातेदारी की जो श्रेणियां होती है मेरे बच्चों ये दो ही होती है, कितनी होती है, दो ही होती है। आप देखिए दादी नातेदारी किस श्रेणी के अंतर्गत आती है, ना दादी जो होती है वो द्वितीय में आती है, किस में आती है, द्वितीय में आती है। निम्न से कौन जाति नहीं है, निम्न से कौन जो है एक जाति नहीं है मेरे बच्चों, ये जो शूद्र देख रहे हैं एक प्रकार के जाति नहीं, कुशवाहा सॉरी ब्राह्मण कुशवाहा या रविदास ये सब आता है, लेकिन शूद्र जो है वो नहीं है, ठीक है। अब देखिए तैंतालीस नंबर में कि हिंदू विवाह के किस स्वरूप में एक जोड़े बैल एवं गाय की मांग की जाती है, मतलब कहा रहा है कि जब हिंदू का जब विवाह होता है उसमें जो है ना एक जोड़े बैल और एक जोड़े गाय की मांग की जाती है, तो किस में, दैव में, ब्राह्मण में, अर्श में या प्रजापति विवाह में, ठीक है। तो ये जो आपको पता होगा कि ये जो है अर्श विवाह में मतलब कि किया जाता है, ठीक है। अब देखिए हिंदू विवाह का कौन सा प्रकार परस्पर प्रेम पर आधारित है, मतलब कि प्रेम लव मैरिज नहीं कहते हैं वो होता है, ठीक है। तो चौवालीस नंबर का बताइए तो ये जो गंधर्व विवाह होता है वो किसमें होता है, लव मैरिज में होता है, ठीक है, याद रखिए। और पूरे टोटल विवाह कितने प्रकार के होते हैं, आठ प्रकार के होते हैं, ये सब पहले पढ़ाए हुए हैं।
45 का देखिए क्या करें कि एक वस्तु से दूसरी वस्तु के प्रत्यक्ष विनिमय को ही वस्तु विनिमय कहते हैं। यह कथन किसका है? बहुत ही जबरदस्त बात बोले हैं। ये जो है बोले हैं मेरे बच्चों थॉमस बोले हैं। ऑप्शन क्या होगा? बी होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। ग्रामीण भारत में, ग्रामीण भारत में वस्तु विनिमय पर आधारित अर्थव्यवस्था को किस नाम से जाना जाता है? ग्रामीण भारत में वस्तु विनिमय पर आधारित अर्थव्यवस्था को किस नाम से जानते हैं मेरे बच्चों? तो ये आपको फटाफट बताना है किस नाम से जानते हैं। चलिए बताइए तो <clears throat> बिल्कुल ये जो है जजमानी प्रथा, जो कि ऑप्शन क्या होगा? बी होगा, ठीक है। किस वर्ष बाल श्रम पर एक राष्ट्रीय नीति बनाई गई थी? क्या करा है कि किस वर्ष बाल श्रम पर एक राष्ट्रीय नीति बनाई गई थी? सैंतालीस नंबर का उत्तर दीजिएगा। बिल्कुल ये जो है उन्नीस सौ छियासी में दी गई थी, तो ऑप्शन क्या होगा? ये होगा। अड़तालीस नंबर देखिए क्या करके निम्न में से किन्हें किसी एक जाति को अनुसूचित जाति घोषित करने का अधिकार है? ये किसमें किया गया है मेरे बच्चों, इसके बारे में बताइएगा। ये जो है राष्ट्रपति में, जो कि ऑप्शन क्या होगा? ये होगा, ठीक है। सूचना अधिकार अधिनियम कब पारित होती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2005 में किया गया था। ये प्रश्न आपको याद होगा, वीवीआई प्रश्न है, ये सब तक पूछा जाता है। देखिए भारत के किस प्रांत में हिंदू अल्पसंख्या है? हिंदू में अल्पसंख्या मतलब कम है। भारत का कोई जगह है मतलब कह सकते हैं वहां पर क्या है, हिंदू की संख्या बहुत ही कम है। आप जानते होंगे जम्मू कश्मीर क्या है, जम्मू कश्मीर में क्या है, महिलाओं सॉरी हिंदू की संख्या जो है बहुत ही कम है, ठीक है। अब आपको बात रही PDF की, तो PDF आपको है ना, ये PDF आपको Telegram पे या तो गूगल पे डाल देंगे, ठीक है। तो Telegram ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को प्लीज एक बार लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।